हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आया। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalue. आप यहाँ देख सकते हैं इक्वेशन क्या लिखा हुआ है, सिक्स प्लस लॉग, और यहाँ बेस दिया हुआ थ्री अपॉन टू, फिर यहाँ पे होल ब्रैकेट करके क्या दिया है one upon three root two, फिर यहाँ पे स्क्वायर रूट दिया है, स्क्वायर रूट के अंदर दिया four minus one upon three root two, again इस स्क्वायर रूट के अंदर एक और स्क्वायर रूट दिया है, उसके अंदर दिया है four minus one upon three root two, again इसमें इस दो स्क्वायर रूट के अंदर एक और तीसरा स्क्वायर रूट दिया है four minus one upon three root two, और इसी तरीके से ये आगे इन्फिनिटी तक बढ़ता ही चला जाएगा। ठीक है, तो हमें यहाँ पर इस पूरे की वैल्यू फाइंड करनी है कि इसको सॉल्व करने पर इसकी क्या वैल्यू आएगी। तो चलिए इस क्वेश्चन को मैं आगे बढ़ाती हूँ। इस क्वेश्चन में जो मैं ये जो आपका दिख रहा है ना, यहाँ से मैं पहले इसको इतना सॉल्व करूंगी। ये जो स्क्वायर रूट वाला है ना टर्म, ये वाला, ये वाला जो स्क्वायर रूट टर्म वाला फर्स्ट स्क्वायर रूट यही है ना, इसी के अंदर और स्क्वायर रूट दिए हुए हैं और ये बढ़ता चला गया। इतना वाला पहले पहले सॉल्व करके आपको दिखाऊंगी। ठीक है, चलिए, तो ये क्या दिया हुआ है, स्क्वायर रूट ये दिया है four minus one upon three root two, again इसके अंदर एक और स्क्वायर रूट दिया है four minus one upon three root two, again दिया है इसके अंदर four minus one upon three root two, फिर अगेन इसके अंदर दिया है four minus one upon three root two, और इस तरीके से ये बढ़ता ही चला जाएगा इन्फिनिटी तक। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पे इसके आगे यहाँ पे क्या करेंगे, हम थोड़ा सा मैं पेज ऊपर करूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको हम क्या मान लेते हैं, लेट मान लेते हैं कि इसको ये लेट एक्स है, लेट एक्स। ठीक है, ये क्या है, एक्स है। अच्छा, हम यहाँ पर ये जो बड़ा वाला जो स्क्वायर रूट है, ये वाला सबसे फर्स्ट स्क्वायर रूट जो है ये वाला, इसमें ये वाला जो टर्म है ना पहला वाला, ये four minus three upon two, same आपको सब में दिख रहा होगा। ठीक है ना, सब में दिख रहा है ना। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ये इतना पोर्शन छोड़ देंगे, इतना portion four minus three root two. ठीक है, उसके बाद आपको इसके बाद अगेन एक एक स्क्वायर रूट दिख रहा है, ये देखिए, ये मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आप ध्यान देंगे तो देखिए इस पूरे को हमने x माना है, और अगर हम केवल ये इतना टर्म छोड़ दें और ये स्क्वायर रूट पे केवल ध्यान दें तो ये जो पूरा टर्म है ये तो x ही दिख रहा है आपको, x ही के तो x ही जैसा ही दिख रहा है। ठीक है ना, तो यहाँ पर इसको हमने क्यों छोड़ा इतना one four minus one upon three root two, ठीक है ना, क्योंकि देखिए ये इन्फिनिटी तक गया है, इन्फिनिटी तो जहाँ हम जिसको गिन नहीं सकते, ठीक है ना, इन्फिनिटी तक गया, उस इन्फिनिटी में से अगर आप एक छोटा सा ये टर्म ले लेंगे तो उस इन्फिनिटी में कोई फर्क पड़ेगा नहीं। ठीक है ना, तो ये four four minus one upon three root two इसको हमने छोड़ दिया, बाकी जो आपका ये जो है इस पूरे को हम क्या मान लेंगे, मानेंगे क्या ये पूरा एक्स ही तो है, ये देखिए ये एक्स ही के तो जैसे दिख रहा है पूरा। ठीक है, तो अब हम यहाँ क्या लिखेंगे, एक्स इक्वल टू ये वाला आप स्क्वायर रूट लगाइए, और हमने ये टर्म छोड़ा था ना, इसको लिखिए four minus one upon three root two. ठीक है, अच्छा उसके बाद ये जो पूरा टर्म है आपका, ये पूरा किसके बराबर है, ये एक्स के ही तो बराबर है, तो यहाँ पे हम एक्स लिख देंगे। ठीक है, ये पूरा एक्स ही तो है और इसके साथ ये इंटू में, तो यहाँ पे एक्स लिख दिया। ठीक है, ये आपको समझ में आया, तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ये स्क्वायर रूट हमें हटाना है, तो क्या करेंगे, स्क्वायरिंग Both side in equation first. Equation first में हम स्क्वायरिंग करेंगे तो x इक्वल टू पहले इक्वेशन लिख ले, x equal to under root four minus one upon three root two x है। स्क्वायरिंग हमें करना है दोनों साइड, तो इस तरीके से आप स्क्वायरिंग कर लीजिए। इस तरीके से हमने यहाँ पे स्क्वायरिंग कर लिया, ठीक है। पेज ऊपर करते हैं। अब ये देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर इक्वल टू ये स्क्वायर रूट स्क्वायर कैंसिल, क्या बच रहा है आपके पास four minus one upon three root two x, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको अपॉन वन कर लीजिए, ये आपका थ्री लिखा हुआ है। अब इसका आप एलसीएम लीजिए, तो एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, डिनोमिनेटर में थ्री रूट टू आएगा। फिर ये थ्री रूट टू इससे इंटू होगा तो क्या होगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व और रूट टू इसके साथ लगा देंगे माइनस, और क्या बच रहा है, एक्स बच रहा है, ठीक है। ये आया हमारे पास, तो फाइनली आ रहा है x square equal to twelve root two minus x upon three root two. इसको अपॉन वन कीजिए, अगेन क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तो एक्स स्क्वायर जो है थ्री रूट टू से इंटू होगा, <clears throat> x square into three root two equal to ये क्या है आपका twelve root two minus x, यही है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये पूरा टर्म हम इधर शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और ये थ्री रूट टू इधर लिख दीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है ना। फिर देखिए इसका साइन क्या है, प्लस है, प्लस ट्वेल्व रूट टू इधर आएगा एल एच एस साइड में, तो माइनस ट्वेल्व रूट टू हो जाएगा, और ये माइनस एक्स इधर आएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। तो इसको ऐसे लिखे three root two x square, उसके बाद ये प्लस एक्स यहाँ पर लिखिए, और ये क्या है आपका minus twelve root two equal to zero, ठीक है। तो <clears throat> अगर आप इस पे ध्यान देंगे, ठीक है, तो देखिए ये एक्स स्क्वायर है, ये एक्स है, यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है, तो ये आपका क्या है, ये क्वाड्रेटिक है, ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है आपके पास। तो बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला भी आप यहाँ से एक्स की वैल्यू इजी वे में निकाल सकते हैं, या फिर डायरेक्ट अगर फैक्टराइज करना है तो चलिए मैं आपको फैक्टराइज करके दिखाती हूँ। देखिए फैक्टराइज कैसे करेंगे, ये है three root two x square और ये आपका दिया है minus twelve root two equal to zero. तो थ्री रूट टू और ट्वेल्व रूट टू इनको इंटू कीजिए, तो ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स <clears throat> और root two into root two two हो गया, तो थर्टी सिक्स इंटू टू क्या हो गया, सेवेंटी टू हुआ। हमने क्या इंटू किया, सिंपल फैक्टराइजेशन कर रहे हैं, थ्री रूट टू और ट्वेल्व रूट टू, तो इसको इंटू किया तो कितना है सेवेंटी टू, ठीक है। अब यहाँ बीच में क्या है आपका प्लस एक्स है, तो प्लस एक्स है तो हम कैसे लिख सकते हैं प्लस एक्स को, <clears throat> इसको अगर हम सेवेंटी टू क्या होता है, नाइन एट से सेवेंटी टू, नाइन में से एट माइनस करेंगे तो सेवेंटी टू आएगा। तो हम एक्स को nine x minus eight x लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इस प्लस एक्स को, इस देखिए इस प्लस एक्स को हम क्या लिखेंगे, nine x minus eight x लिख दिया, ठीक है, ये हो गया। और इसको थोड़ा सा यहाँ पे कर दे, पास में लिख दे, ठीक है, ये क्या है यहाँ पर minus twelve root two equal to zero, ठीक है। अब देखिए यहाँ रूट टू है, इधर भी रूट टू है, तो देखिए हम क्या करेंगे, three root two x square plus ये देखिए नाइन एक्स है तो नाइन, ये देखिए नाइन है ना, तो नाइन को तोड़ के हम थ्री इंटू थ्री लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। फिर क्या एक्स लगा दीजिए माइनस ये क्या एट है, एट को हम तोड़ के, क्योंकि देखिए यहाँ पे रूट टू है, ये देखिए इस एट को कैसे लिख सकते हैं, एट को two into two into two लिखते हैं, ये एट के बराबर होगा क्योंकि यहाँ पर रूट टू है, तो केवल एक को हम रूट टू में कन्वर्ट करेंगे। तो जैसे टू को हम अगर लिखना चाहें तो root two into root two लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं ना। अच्छा ये ऐसे ही रहेगा आपका टू इंटू टू, ठीक है। तो यहाँ पर इस एट की जगह हम क्या लिखेंगे, root two into root two into two into two minus twelve को भी आप तोड़ लीजिए, ठीक है। तो two into two into three और ये क्या आपका रूट टू है इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। आप शुरू के दो में लास्ट के दो में कॉमन निकाली, तो इसमें आपका कॉमन क्या निकल रहा है, देखिए थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, तो थ्री बाहर निकाल लीजिए, ये एक्स स्क्वायर है, एक्स है तो यहाँ से एक्स बाहर आ जाएगा, तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा रूट टू, एक एक्स इसमें से चला गया बाहर तो यहाँ एक्स बचेगा, ये प्लस यहाँ पे लिखिए, ये थ्री एक्स बाहर चल गया, यहाँ क्या बच रहा है थ्री बच रहा है, ये क्या माइनस, अब इन दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है, देखिए ये दो टू यहाँ भी है यहाँ पर भी है, तो ये टू और टू फोर हो गया, तो फोर बाहर निकाल लीजिए, ठीक है। अच्छा एक ये रूट टू है, एक ये रूट टू, ये भी बाहर निकाल लीजिए, यानी कॉमन फोर रूट टू आ रहा है, तो बचेगा क्या यहाँ पर, ये देखिए आपका बच रहा है, देखिए ये एक्स मैं लगाना भूल गई, यहाँ पे एक्स लगाइए, ये रूट टू है और ये एक्स बच रहा है, ठीक है। माइनस, अभी देखिए ये माइनस है तो ब्रैकेट लगा दिया तो साइन प्लस हो जाएगा, यहाँ क्या बचेगा थ्री बचेगा इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो आप चाहे तो ऐसे भी फैक्टराइज कर सकते हैं और क्वाड्रेटिक फार्मूला से भी करेंगे तो उससे भी आ जाएगा आसान से, आसानी से, ठीक है ना। तो हमारे पास फाइनली ये आया। आप देखिए यहाँ पर आप इसमें इसमें आप <clears throat> कॉमन निकालिए तो ये चीज़ यहाँ पर भी यहाँ पर भी है, तो ये निकाल लीजिए root two x plus three, तो यहाँ क्या बचेगा अब थ्री एक्स और ये क्या है आपका minus four root two equal to zero, ये आया, ठीक है। <clears throat> अब इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के बराबर है, इसका मतलब root two x plus three ये जीरो के बराबर होगा या फिर three x minus four root two ये जीरो के बराबर होगा, ठीक है। समझ में आया आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ से इसमें से आपका क्या हो जाएगा root two x equal to minus three, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी minus three upon root two, एक ये वैल्यू आई और यहाँ से वैल्यू क्या आएगी थ्री एक्स, ये इसको इधर शिफ्ट कर दीजिए तो ये फोर रूट टू हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर फोर रूट टू, और ये थ्री इंटू में इसको इधर शिफ्ट कर देंगे तो डिवाइड में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एक्स की दो वैल्यू आई है, एक आया है आपका निगेटिव, निगेटिव वैल्यू, एक आया है पॉजिटिव। पॉजिटिव क्या है four root two upon three, तो आपका ये वैल्यू जो है रिजेक्टेड है। क्यों रिजेक्टेड है मैं आपको बता दूं, मैं आपको पेज नीचे करके बता दूं कि ये निगेटिव वाला क्यों रिजेक्टेड है। देखिए यहाँ पर हमने इसको एक्स माना था ना, ये देखिए ये ये हमारा एक्स है, ये हमारा एक्स है ना, ये लेट एक्स। तो देखिए ये एक्स है, इसके बाद क्या ये पूरा रूट के अंदर है, तो रूट के अगर कोई भी चीज़ रूट के अंदर रहता है तो वो हमेशा ज़ीरो से बड़ा होता है, हमेशा ज़ीरो से बड़ा होता है। तो यहाँ पर एक्स जो है क्या है आपका, ज़ीरो से बड़ा है, ठीक है। ये आपको समझ में आया, ये हो गया। तो इसलिए हम यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू जो है रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या आ रहा है हमारे पास, हमारे कौन सी वैल्यू हम लेकर चलेंगे, x equal to four root two upon three, ये वैल्यू हम लेकर चलेंगे, ठीक है। अब हम क्वेश्चन पर चलते हैं। ये तो हम क्वेश्चन का कुछ पार्ट सॉल्व कर रहे थे रूट वाला ना, तो देखिए हमारे पास क्या है, four root two upon three आया है, four root two upon three. हमारा क्वेश्चन कहाँ है, हमारा क्वेश्चन ये है, देखिए ये है, यही है ना हमारा क्वेश्चन। हम इतना पोर्शन लेके सॉल्व कर रहे थे, इतना। ये किसके बराबर आ रहा है, ये किसके बराबर आ रहा है, ये पूरा टर्म, ये इस पर ध्यान दीजिएगा, ये वाला रूट वाला टर्म, इसको पूरा सॉल्व किया तो क्या आ रहा है, four root two upon three, ठीक है। तो अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, <clears throat> page इधर करते हैं। हमारा क्वेश्चन था क्या, सिक्स प्लस लॉग बेस क्या था, थ्री रूट टू, फिर ब्रैकेट के अंदर क्या था, one upon three root two, यही था। देखिए मैं दिखा दूँ आपको, ये देखिए ये है ना, ये देखिए। फिर अब ये जो रूट वाला टर्म है ना पूरा, इसके जगह क्या लिखेंगे हम, इसके जगह लिखेंगे four root two upon three लिखेंगे, ठीक है। पेज इधर करते हैं, ये आया, ठीक है। तो इसके जगह लिखेंगे तो क्या आएगा, four root two upon three ये लिखेंगे, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अच्छा इनके बीच में इंटू का ही साइन है, तो six plus log base three upon two. अब देखिए इसमें क्या कटेगा, देखिए ये root two root two cancel, तो क्या बच रहा है ऊपर, फोर बच रहा है, नीचे क्या है थ्री थ्री या नाइन, ये बच रहा है, ठीक है। तो six plus log base three upon two, इस फोर अपॉन नाइन को हम <clears throat> two upon three का होल स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना भाई, टू टू या फोर थ्री थ्री नाइन, तो स्क्वायर इस, ये दो, इसका होल स्क्वायर ये क्या है, टू अपॉन थ्री का होल स्क्वायर के बराबर है, तो six plus log base of three upon two. अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर क्योंकि बेस हमारा क्या है थ्री अपॉन टू है और ये है आपका टू अपॉन थ्री, तो देखिए टू अपॉन थ्री का होल स्क्वायर है, इसमें हम क्या करेंगे, अगर थ्री अपॉन टू को टू अपॉन थ्री का रेसिप्रोकल कर देंगे ना, तो ये जो स्क्वायर है नेगेटिव हो जाएगा, आपस में बराबर है ये, ये आपको समझ में आ रहा है ना, पूरा पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज हो रहा है। तो अब हम इसके जगह क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे three upon two minus power two, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, आपका इसमें बेसिक लॉग का फॉर्मूला यूज होगा। क्या यूज होगा, देखिए log base b of a का पावर अगर एक्स है तो ये अगर देखिए ए का पावर एक्स है, बस एक्स यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स, बाकी आपका ये जो है ना log base b of a ये ऐसे ही रहेगा। तो यहाँ पर भी देखिए आप देख सकते हैं कि देखिए ये बेस है three upon two, log base three upon two, ये थ्री अपॉन टू और इसके बाद क्या थ्री अपॉन टू, ये पावर माइनस टू, तो ये पावर माइनस टू बस इधर आ जाएगा, ये जो है ना पावर माइनस टू इधर, इधर आ जाएगा। देखिए क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस ये सिक्स लिखा प्लस लिखा, ये माइनस टू इधर आएगा, यहाँ लिखिए, और क्या बचेगा आपका, ये बच रहा पूरा, बस पावर इधर आ गया, बच क्या रहा है ये पोर्शन, तो इसको लिखिए यहाँ पर log Base three upon two of three upon two लिख दिया, ठीक है। तो सिक्स, अच्छा ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, टू होगा, प्लस माइनस माइनस टू हुआ। अब ये देखिए ये आपका वन के बराबर है, कैसे, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा log, log base a of a क्या होता है, वन के बराबर होता है। यहाँ पर भी ए रहेगा, यहाँ पर भी ए सेम सेम रहेगा, तो ये वन के बराबर होगा। यहाँ पर भी थ्री अपॉन टू, यहाँ पर भी थ्री अपॉन टू, तो ये वन के बराबर हो गया। इनके बीच में इंटू है तो ये इंटू वन हो गया, तो सिक्स माइनस टू ये कितना आ रहा है, फोर आ रहा है। तो ये इसका यहाँ पर आंसर है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ।